Hello everyone, welcome you all once again on Academy Plus YouTube channel. Last class में हम लोगों ने mission NDA super series of 500 question start की थी। क्वेश्चन नंबर 1 टू 10 मैंने लास्ट क्लास में डिस्कस कर दिए थे। आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चन 11 टू क्वेश्चन 20। तो गाइस स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। अगर आप इस सब चैप्टर की NDA के लिए रिगार्डिंग स्टडी मटेरियल पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारा telegram channel ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर मैं NDA से रिलेटेड स्टडी मटेरियल अपलोड करूंगा। First question, if x is equal to 1 plus 2 iota, find the value of x cube plus x square minus x plus 22। Clear है गाइस सबको? क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, हम लोगों को गिवन है कि x is equal to 1 plus 2 iota. आप डायरेक्टली नहीं पुट कर सकते, आप क्या करेंगे, सबसे पहले मैं इसको लिखता हूं x minus one is equal to 2 iota. मैं स्क्वेयरिंग बोथ साइड करता हूं तो ये हो जाएगा x square plus one minus two x. Two iota की बात करें तो फोर आइटा स्क्वायर हो जाएगा और फोर आइटा स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन। ठीक है गाइज, तो इसको इधर लेके आएंगे तो ये हो जाएगा x square minus two x plus five equal to zero. ये हमारे पास वैल्यू आ चुकी है कि x square minus two x plus five zero के इक्वल है। अब मैं क्या करता हूँ, जो मेरे पास गिवन है x cube plus x square minus x plus twenty two को मैं x square minus two x plus five से डिवाइड करता हूँ, तो यहाँ पर गाइज एक्स आ जाएगा, तो ये आ जाएगा x cube minus two x square plus five x, minus plus minus cancel out किया तो ये हो गया three x square minus six x plus twenty two. Again three लिखा हम लोगों ने यहाँ पर, तो ये हमारे पास आ गया three x square minus six x plus fifteen. मैं माइनस करता हूँ तो ये प्लस ये माइनस ये कैंसिल आउट ये कैंसिल आउट ये हो गया सेवन। अब हम लोग कैसे लिख सकते हैं, हम लोग लिख सकते हैं क्या, x cube plus x square minus x plus twenty two को गाइज हम लोग लिख सकते हैं x plus three into x square minus two x plus five plus seven करके लिख सकते हैं। हम लोग इसको ऐसा लिख सकते हैं। अब मैं इसकी वैल्यू की बात करूँ तो ये गाइज किसके इक्वल है, जीरो के इक्वल, तो ये कंप्लीट जीरो इंटू समथिंग कितना आ जाएगा, जीरो। तो इसकी वैल्यू फाइनली हमारे पास कितना आ गया आंसर, सेवन। और यही हमारा लोगों क्या है आंसर है। क्लियर है सबको? बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हम लोगों से गिवन है कि sine alpha and cos alpha are the roots of this equation a x square plus b x plus c equal to zero, then match the चार ऑप्शन आपको गिवन है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, आप देखिए साइन अल्फा और कोस अल्फा इस अगर इक्वेशन के रूट है तो sine alpha plus cos alpha sum of roots के फंडे से इसको हम लोग लिख पाएंगे b by a, and product of root के फंडे से sine alpha cos alpha product of root c by a. अब मैं क्या करता हूँ, इस इक्वेशन की स्क्वेयरिंग बोथ साइड कर देता हूँ, तो ये हमारे पास बनकर आएगा sine square alpha plus cos square alpha plus two sine alpha cos alpha, और इसकी बात करें तो ये आ जाएगा b square plus a square. इसकी वैल्यू गाइस कितनी होती है, वन होती है, टू, और इसकी बात करें तो क्या लिखा हुआ है, सी बाई ए लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है, सी बाई ए लिखा हुआ है। क्लियर है सबको? इक्वल टू क्या लिखा हुआ है, b square upon a square. LCM ले लेते हैं तो ये हमारे पास हो जाएगा a square plus two a c is equal to b square. तो मैं ऑप्शन की मैं बात करूं तो ये आ गया a square minus b square is equal to minus two a c. तो you can match the answer, option C will be your answer. Clear है guys? Next question, if the difference between the roots of equation, इस इक्वेशन के डिफरेंस ऑफ रूट्स यानी alpha minus beta is less than root five, ये हम लोगों को गिवन है। अल्फा माइनस बीटा का जो डिफरेंस है वो रूट फाइव से कम है, ये ऐसा हम लोगों को गिवन है। Then possible value of a पूछा है। अल्फा माइनस बीटा, तो गाइज हम इसको लिख सकते हैं कि अल्फा प्लस बीटा का whole square minus four alpha beta का रूट, ये अल्फा माइनस बीटा ही तो होता है, रूट फाइव हो गया। स्क्वेयरिंग बोथ साइड की alpha plus beta sum of roots minus a का square again a square minus four हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा इस फाइव हो जाएगा। इसको इधर लेके आएंगे तो a square minus nine less than zero, इसको मैंने फैक्टराइज किया तो ए प्लस हो जाएगा, ए माइनस थ्री हो जाएगा, लेस देन जीरो हो जाएगा। अब इसकी बात करें तो ये माइनस थ्री हो गया, ये थ्री हो गया, plus minus plus, less than का साइन है तो नेगेटिव वाला रीजन जो है वो आपका आंसर होता है। तो माइनस थ्री से थ्री ए की क्या हो जाएंगी, पॉसिबल वैल्यू हो जाएंगी। क्लियर है सबको? बढ़ते हैं next question number fourteen. If one root is the square of other root, एक रूट दूसरे रूट का स्क्वायर गिवन है, किस इक्वेशन के लिए, इस इक्वेशन के लिए। Then find the relation between P and Q. तो हम लोग सबसे पहले बात कर लेते हैं लेट हमारा एक रूट अल्फा है तो दूसरा रूट कितना हो जाएगा, अल्फा स्क्वायर हो जाएगा। तो मैं अल्फा प्लस अल्फा स्क्वायर के सम ऑफ रूट्स की बात करूं, that will be minus P. अब product of root alpha into alpha square किसके इक्वल आ जाएगा, क्यू के इक्वल आएगा। तो मेरे पास alpha cube is equal to Q आ गया। अब मैं इसकी वैल्यू पुट करूंगा क्योंकि मुझे रिलेशन पी एंड क्यू में चाहिए, तो मुझे अल्फा से कोई लेना देना नहीं है। मैंने क्यूब बोथ साइड कर दिया, क्यूबिंग बोथ साइड।
किया तो ये आएगा अपने पास अल्फा क्यूब, ये हमारे पास बन के आएगा alpha six, three alpha into alpha square, alpha plus alpha square is equal to minus P cube आ जाएगा। अल्फा क्यूब को मैं पुट कर सकता हूँ क्यू, इसकी value Q square plus three alpha cube आएगा तो उसको मैं पुट कर सकता हूँ थ्री क्यू, इसकी वैल्यू मैंने माइनस पी निकाली है माइनस पी क्यूब, इसको इधर लेके आएंगे तो प्लस का P cube plus Q square minus three P Q plus Q equal to zero. This is the required relation between P and Q, और हम लोगों को यही निकालना था। क्लियर है गाइस सबको? नोट करते चलिए, क्वेश्चन सबसे पहले नोट कर लीजिए, खुद से ट्राई कीजिए। NDA के लिए सिर्फ और सिर्फ स्पीड एंड एक्यूरेसी चाहिए, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। Find the number of real root of the equation x minus one का होल स्क्वायर, x minus two का होल स्क्वायर, x plus three का होल स्क्वायर। यहाँ पर आपसे इस इक्वेशन के नंबर ऑफ रियल रूट पूछे हैं, ठीक है। बच्चे बहुत सारी गलतियां करते हैं, ऑप्शन आपको गिवन हो सकते हैं, पहला ऑप्शन वन, दूसरा ऑप्शन टू, तीसरा option three and fourth option zero, number of real root. तो आप क्या करेंगे, आपको बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं सर थ्री पे क्लिक कर देते हैं कि वन इसका रूट है, टू इसका रूट है, थ्री इसका रूट है। किसी भी अगर आपको A square plus B square plus C square equal to zero लिखा हुआ है तो इसको इंडिविजुअली ए को भी जीरो होना पड़ेगा, बी को भी जीरो होना पड़ेगा एंड सी को भी जीरो, तीनों को एक साथ जीरो होना पड़ेगा। यानी एक्स को एक साथ वन, एक्स को एक साथ two and x is equal to three, तीनों को एक साथ होना पड़ेगा। वन रखने पर यह फंक्शन जीरो हो रहा है क्या? नहीं हो रहा, सिर्फ ये वाला पार्ट जीरो हो रहा है। टू रखने पर सिर्फ ये वाला पार्ट जीरो हो रहा है और थ्री रखने पर ये वाला पार्ट जीरो हो रहा है। तो इस इक्वेशन का कोई भी रियल रूट नहीं है, तो D will be your answer. इस इक्वेशन में रियल रूट का मतलब क्या हुआ, आपको वो नंबर बताना है जिसके रखने से इस इक्वेशन के जो इक्वेशन की वैल्यू को क्या कर जाए, सेटिस्फाई कर जाए। बट कोई भी वैल्यू यहां पर सेटिस्फाई नहीं कर रही है। क्लियर है गाइस सबको? बढ़ते हैं आगे, question number sixteen. If alpha and beta are the roots of equation four x square plus three x plus seven equal to zero, then find the value of one by alpha plus one by beta. मुझे क्या करना है, one by alpha plus one by beta की वैल्यू निकालनी है। तो मैंने इसका एलसीएम लिया तो कितना आएगा, अल्फा बीटा। ऊपर गाइस कितना आ जाएगा, अल्फा प्लस बीटा। बहुत ही simple question, alpha plus beta sum of roots minus three by four के इक्वल। अब आप प्रोडक्ट ऑफ रूट्स की बात करें तो वो कितना है, सेवन बाई फोर के इक्वल। फोर से फोर कैंसिल, तो माइनस थ्री बाई सेवन हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्लियर है गाइस सबको? आपसे इस क्वेश्चन में alpha by beta plus beta by alpha भी पूछ सकता था, तो आप क्या करते हैं, अल्फा बीटा एलसीएम ले लेते, alpha square plus beta square लिख लेते और अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta लिखते, अल्फा बीटा लिखते। अब सारी वैल्यू आपके पास गिवन है, आप पुट कर दीजिए, आपका क्वेश्चन हो जाएगा सर। ठीक है जी।
करते हैं next question. If the product of the roots of quadratic equation is 3 then value of m. बहुत सिंपल क्वेश्चन गिवन है। इस इक्वेशन के प्रोडक्ट ऑफ रूट्स जो है, रूट्स की जो प्रोडक्ट है वो वैल्यू 3 गिवन है। आपको क्या निकालना है, एम की वैल्यू। जल्दी से आप ट्राई कीजिए, 30 सेकंड का टाइम आप दे रहा हूं, आप बहुत जल्दी से कीजिए, फिर मैं करता हूं। देखिए करते हैं स्टार्ट। प्रोडक्ट ऑफ रूट यानी दो रूट्स आपको गिवन है, प्रोडक्ट ऑफ एक, इसके मान लीजिए मैं लिखता हूं m x square minus two x plus two m minus one equal to zero. इस इक्वेशन के दो रूट है अल्फा बीटा, तो product of root alpha beta 3 given है। और प्रोडक्ट ऑफ रूट हम लोग कैसे निकालते हैं, two m minus c by a करके निकालते हैं, ये 3 के इक्वल गिवन है। तो two m minus one is equal to three m हो जाएगा। ठीक है गाइज, तो क्या करते हैं, इसको इधर ले जाते हैं, तो m is equal to minus one. बहुत सिंपल क्वेश्चन है। एम की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस वन आ गई। क्लियर है क्या? प्रोडक्ट ऑफ रूट के फंडे से इस इक्वेशन को हम लोगों ने सोल्व किया। Next question, the equation this and this may have both root common, then value of m n. Yes, अगर हमारे पास दो इक्वेशन है, a one x square plus b one x plus c one equal to zero, a two x square plus b two x plus c two equal to zero. अगर दोनों में बोथ रूट कॉमन की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, बोथ रूट कॉमन की बात कर रहा है, तो उसके लिए क्या होना चाहिए, a one upon a two is equal to b one upon b two equal to c one upon c two, ऐसा होना चाहिए। ये हमारे पास प्राइमरी कंडीशन है। आपके पास अगर दो a one upon a two, b one upon b two and c one upon c two का जो रेशियो है वो कैसा होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। ठीक है क्या? तो यहाँ पर हम लोग बात करें इस इक्वेशन में, तो m by three equal to five by ten equal to two by n होना चाहिए। तो m by three is equal to one by two equal to two by n. हमने इनको सोल्व किया तो टू एम इज, दोनों, पहले इन दोनों इक्वेशन को सोल्व किया तो two m is equal to three आ गया, तो एम की वैल्यू तो हमारे पास आ गई थ्री बाई टू, और इन दोनों को सोल्व किया तो n is equal to four आ गया। अब मुझे निकालना है एम एन, तो एम एन कितना आ जाएगा, three by two into four, तो कितनी आ जाएगी एम एन की वैल्यू, 6 आ जाएगी। क्लियर है गाइस सबको? बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
The roots of equation are p minus q x square plus q minus r x plus r minus p equal to 0. The roots of equation p minus q x square plus q minus r x plus r minus p equal to 0 r. इस इक्वेशन के रूट क्या होंगे? तो मैंने लास्ट में भी एक एग्जाम्पल, लास्ट वीडियो में भी एक ऐसा एग्जाम्पल किया था। जब आपको कुछ साइक्लिक सीरीज जैसा नजर आए तो ट्राई करें हिट एंड ट्रायल से, हिट एंड ट्रायल से, क्योंकि NDA के एग्जाम में हिट एंड ट्रायल बहुत काम आने वाला है गाइज आप लोगों के लिए, ठीक है। तो क्या करते हैं, मैं हिट एंड ट्रायल से put x is equal to one करता हूँ। जैसे ही मैंने x is equal to one put किया तो ये p minus q plus q minus r plus r minus p, r से आर कैंसिल, क्यू से क्यू कैंसिल, पी से p cancel equal to zero आ रहा है। तो इसका मतलब वन इसका रूट है। तो definitely x is equal to one इसका एक रूट है। तो दूसरा रूट मैं क्या कर लेता हूँ, p minus q x square plus q minus r x plus r minus p equal to zero का एक रूट वन है, दूसरा रूट अल्फा है। तो प्रोडक्ट ऑफ रूट के फंडे से alpha is equal to r minus p upon p minus q. तो दूसरा रूट क्या हो जाएगा, इस इक्वेशन के रूट आ जाएंगे, एक वन आ जाएगा, दूसरा रूट क्या आ जाएगा, r minus p upon p minus q. Clear है सबको? नोट करते चलिए, बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Next question, find the range of x plus one x minus two divided by x into x plus three. पहले मैं इसको लॉन्ग मेथड से बता रहा हूं, फिर मैं आपको इस क्वेश्चन की शॉर्ट ट्रिक्स बताऊंगा, ठीक है गाइज। देखिए करते हैं स्टार्ट। आपको जब मैंने बताया था कि अगर क्वेश्चन आपको क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक का क्वेश्चन मिल जाए, कि क्वेश्चन कौन सा मिल जाए आपको, क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक का क्वेश्चन मिल जाए, तो आपको करना क्या है, जैसे ही आपको क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक का क्वेश्चन मिले आपको करना क्या है, आपको क्वेश्चन को किसके इक्वल मानना था, y के इक्वल मानना था। तो हमने क्वेश्चन को y के इक्वल मान लिया और हमने इसकी मल्टीप्लाई भी कर दी, तो बोलो कितना आएगा, x square minus two x plus x minus two divided by x square plus three x आएगा गाइज। अब हम लोगों को क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करनी है। तो हमारे पास ये आ गया x square y plus three x y minus x square, ये माइनस एक्स आएगा तो इधर आके प्लस एक्स हो जाएगा, plus two equal to zero. अब हम लोगों को क्या करना था, एक्स स्क्वायर में क्वाड्रेटिक बनानी थी, तो ये कितनी हो जाएगी, y minus x plus x three y plus one plus two equal to zero. Since we are solving for real value of x, तो इस discriminant must be equal to zero.
डिस्क्रिमिनेंट को पॉजिटिव करते हैं तो थ्री वाई प्लस वन का whole square minus four a c y minus one into two it must be greater than equal to zero. हम लोगों ने इसको ओपन किया तो नाइन वाई स्क्वायर आ जाएगा plus one plus six y minus eight हो गया, तो ये हो गया एट वाई, कितना आ गया एट वाई आ गया प्लस एट आ जाएगा and it must be greater than equal to zero. तो यहाँ से हमारे पास आ गया nine y square minus two y plus nine, it must be greater than equal to zero. जब हम लोग इसको देखते हैं तो शायद इसका ए पॉजिटिव लिखा हुआ है और इस इक्वेशन का डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव लिखा हुआ है। इसका ए पॉजिटिव लिखा हुआ है, इसका डिस्क्रिमिनेंट कैसा लिखा हुआ है, नेगेटिव लिखा हुआ है। और कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन जिसका लीडिंग कोएफिशिएंट पॉजिटिव और डिस्क्रिमिनेंट कैसा नेगेटिव, तो ग्राफ कैसा बनता है, ऐसा बनता है। यानी वो हमेशा ही पॉजिटिव आती है, किसी भी नंबर के लिए प्रॉब्लम नहीं है। तो इसका मतलब ये तो हमेशा ही पॉजिटिव आने वाली है, तो इसका मतलब इसका आंसर क्या आने वाला है, आर आने वाला है। क्या आंसर आने वाला है गाइस, इसका आंसर आर आने वाला है। ठीक है, तो अब आप आगे बात करते हैं जब इसका आंसर आर आने वाला है। ठीक है जी, अब मैं इसके डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक्स बताता हूँ। अगर हमारे पास नीचे वाले, नीचे वाली जो इक्वेशन है आप उसको अलॉट कर लीजिए, इसका एक रूट आ रहा है माइनस थ्री, दूसरा रूट आ रहा है जीरो। अगर क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक का क्वेश्चन हो, ऊपर नीचे वाले के फैक्टर बनते हो, ऊपर नीचे वाले के क्या बनते हो, ऊपर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के क्या बनते हो आपके पास, फैक्टर बनते हो गाइज। तो आपको करना क्या है, माइनस थ्री से जीरो नीचे वाले इक्वेशन के रूट को ग्राफ पे प्लॉट कर लीजिए और ऊपर वाले के ग्राफ भी प्लॉट कर लीजिए। ऊपर वाले के ग्राफ जो आएंगे that will be minus one and two. अगर नीचे वाले रूट के बीच में अगर आपका एक रूट आ रहा है तो डेफिनेटली उसकी रेंज आर आएगी, श्योर है। क्वेश्चन को सोल्व करने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं, आप शॉर्ट ट्रिक से जाएं। आपको करना क्या है, अगर नीचे वाले के रूट प्लॉट कर लीजिए, नीचे वाले के रूट प्लॉट करते ही आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद ऊपर वाली इक्वेशन का अगर कोई भी एक रूट उस रूट के बीच में आ रहा है तो डेफिनेटली आपकी जो रेंज होगी वो क्या होगी, आर होगी। क्लियर है गाइस सबको? बढ़ते हैं आगे। यस, काफ़ी इंपॉर्टेंट, बहुत सारे बच्चों की क्वेरी आ रही है मेरे पास कि सर कौन सा चैप्टर इंपॉर्टेंट है, कौन से चैप्टर पे हम लोग ज़्यादा काम करें। तो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक, मैंने ये कहीं से लिखा है, मतलब कॉपी पेस्ट किया। Set theory and relation and function की मैं बात करूं तो अप्रोक्स 15 टू 17 क्वेश्चन आने वाले हैं। अगर हम लोग इसकी बात करें तो 15 टू 17 क्वेश्चन काफ़ी बड़ा डेटा हो जाता है। कैलकुलस की बात करें तो 7 से 8 क्वेश्चन। सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिग्नोमेट्री, कितने क्वेश्चन आने वाले गाइस? 15 क्वेश्चन आने वाले हैं। ज्योमेट्री की मैं बात करूं, ज्योमेट्री यानी स्ट्रेट लाइन एंड सर्कल की बात करें तो 10 से 12 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। कॉम्प्लेक्स नंबर 3 क्वेश्चन, काफ़ी आसान क्वेश्चन आते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर से, और 3 क्वेश्चन बहुत ईजिली आपसे हो जाएंगे। फिर बात करें कोनिक सेक्शन से, पैराबोला इलिप्स हाइपरबोला से 3 से 4 question, application of integral relation से 1 से 2 क्वेश्चन, जो भी मैं डिस्कस कर रहा था क्वाड्रेटिक इक्वेशन एक छोटा सा चैप्टर जिससे 12 क्वेश्चन, परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन से 3 क्वेश्चन, लॉगरिथम से 1 से 2 क्वेश्चन, मैट्रिक्स एंड डिटरमिनेंट्स बहुत ईजी पार्ट, 4 से 5 क्वेश्चन आ जाते हैं गाइस इससे। वेक्टर अलजेब्रा की बात करें तो वेक्टर से 7 से 8 क्वेश्चन, प्रोबेबिलिटी से 8 से 9 क्वेश्चन, मिसलेनियस जैसे हम लोग बात करें height and distance, principle of mathematical induction या बाकी सब टॉपिक से 5 से 7 क्वेश्चन आपके पास आने वाले हैं। ठीक है गाइज, तो सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट है दैट इज ट्रिग्नोमेट्री। आप इस पर बहुत ज़्यादा काम कर सकते हैं, स्ट्रेट लाइन सर्कल पर बहुत अच्छे से काम कर सकते हैं, function, set theory and relation पर सबसे इंपॉर्टेंट है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, 12 क्वेश्चन आप देख रहे हैं, इस पर बहुत सारे questions, formation of quadratic equation, nature of roots, range निकालने पर बहुत बेसिक बेसिक क्वेश्चन आते हैं, सीक्वेंस एंड सीरीज पर भी ती, दो तीन दो तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं गाइज। ठीक है, क्या ट्रिग्नोमेट्री वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, आप रिवाइज करके रखें। नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट को अच्छे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे सीक्वेंस एंड सीरीज पर, आप उससे पहले एक बार उसकी थ्योरी रिवाइज कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। अगर आप NDA से रिलेटेड कंप्लीट 500 की सीरीज देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। पीडीएफ के लिए आप हमारा telegram channel ज्वाइन कर लीजिए।